नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्यावन से आगे के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं। उपहार गाइड से प्रतिशत चैप्टर का सॉल्यूशन करवाया जा रहा है। अगर आप भी उपहार गाइड का सॉल्यूशन चाहते हैं या फिर आपके पास उपहार गाइड है और आपको सवालों को सॉल्व करने में दिक्कत हो रहा है तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और जो भी चैप्टर हमने अभी तक सॉल्यूशन करवा चुके हैं उन चैप्टर का सॉल्यूशन आप हमारे चैनल से देख सकते हैं और नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की पूरी तैयारी कर सकते हैं। अगर हमारे द्वारा उपलब्ध करवाया गया कंटेंट कॉन्सेप्ट आपको पसंद आता हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इस वीडियो को उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए जो नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और उन बच्चों को भी फ़ायदा होना चाहिए, है ना। आप अकेले ही हमारे चैनल को मत देखिए, कृपया करके आप अपने दोस्तों तक, अपने सगे संबंधियों तक हमारे चैनल को पहुंचाएं ताकि जो बच्चे पैसे के अभाव में नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, देखिए बहुत से जो चैनल है उन चैनल पे क्या है, नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की तैयारी करवाई जाती है, लेकिन उनका एक अपना क्या होता है, पैड कोर्स होता है, है ना। और वो पैड कोर्स क्या होता है, बहुत महंगा होता है, नौ सौ निन्यानवे का, बारह सौ निन्यानवे का होता है। लेकिन उसी चीज़ को मैं अपने चैनल पर बिल्कुल फ्री करवा रहा हूँ। ऑफलाइन में भी अगर आप पढ़ते हैं, है ना, किसी मास्टर के जगह पर जा कर के आप पढ़ते हैं तो वहाँ आपको तीन सौ से चार सौ रुपया मंथली फ़ी लगता है, लेकिन हमारे चैनल पर यह बिल्कुल फ्री में पढ़ाया जा रहा है। तो आप इस चैनल से नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की पूरी तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आप भी नवोदय विद्यालय की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। हमारे चैनल पर कोई भी पेड कोर्स नहीं है, जो भी कंटेंट है वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ, हर चैप्टर का कॉन्सेप्ट देता हूँ और इसके बाद इसके सवालों का सॉल्यूशन करवाता हूँ। तो जो भी बच्चे फ्री में पढ़ना चाहते हैं वह हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आइए हम लोग इसमें सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन। पचास तक के सवालों का सॉल्यूशन हमने पिछली कितने वीडियो, पांच वीडियो में करवा चुके हैं और ये हमारा क्या है, छठी वीडियो है। और इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्यावन से आगे के सवालों को सॉल्व करेंगे। तो हमारे चैनल पे ना आपको जो भी सॉल्यूशन करवाया जाता है वो सॉल्यूशन एकदम सरल होता है, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को, जब मैं उपहार गाइड का सॉल्यूशन करवाया था तो उसमें सिर्फ ट्रिक के माध्यम से सॉल्यूशन करवाए थे, लेकिन बच्चों का ये सवाल आ रहा था कि जो ट्रिक के माध्यम से आप करवा रहे हैं उसको बेसिक मेथड से भी सॉल्यूशन करवाए। तो इस गाइड का सॉल्यूशन ना मैं दोनों मेथड से कर रहा हूँ, एक ट्रिक के माध्यम से भी कर रहा हूँ और दूसरा इसका जो बेसिक मेथड होता है उस मेथड के माध्यम से भी कर रहा हूँ। तो आपको जो भी मेथड अच्छा लगे उससे आप इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। लेकिन अगर एग्जाम की दृष्टि से देखा जाए तो ट्रिक से जो सॉल्यूशन मैं करवा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उससे टाइम की बचत होगी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51। 51 नंबर क्वेश्चन है, आ का वेतन बा के वेतन से 50% अधिक है। देखिए आ का वेतन बा के वेतन से 50% अधिक है, ठीक है। तो बा का वेतन कुछ होगा और उस बा के वेतन से आ का वेतन कितना परसेंट अधिक है, 50% अधिक है। अब यहाँ पे यदि आ का वेतन 30 रुपया हो तो बा का वेतन निकालिए, ठीक है। आ का वेतन कितना है, 30 रुपया, तो बा का वेतन निकालना है। चलिए हम आपको इसको ना पहले इसका बेसिक कॉन्सेप्ट दे देते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है कि आ का जो वेतन है, आ का जो वेतन है बा के वेतन से 50% अधिक है। मतलब किसका वेतन अधिक है, आ का वेतन अधिक है। किससे अधिक है, बा के वेतन से। तो सबसे पहले ना हम लोग क्या करेंगे, जिसके वेतन से अधिक रहेगा जिसके वेतन से कम रहेगा उसको हम लोग एक्स मान लेंगे। तो माना, मान लेंगे यहाँ पे, माना कि बा का जो वेतन है बा से अधिक है ना, तो बा का वेतन, बा का वेतन मालूम ही नहीं हम लोगों को, तो कैसे अधिक करेंगे। तो सबसे पहले बा का वेतन क्या होना करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। तो मान लेंगे ना कि बा का जो वेतन है वो बा का वेतन है एक सौ रुपया। बा का वेतन कितना है, एक सौ रुपया। आ का वेतन बा के वेतन से कितना अधिक है, 50% अधिक है। तो आ का वेतन अगर हम लोग निकालेंगे, आ का वेतन अगर निकालेंगे तो देखिए एक सौ रुपया तो उसका है ही, लेकिन इसका कितना परसेंट अधिक है, 50% अधिक है, ठीक है। यानी एक्स का कितना परसेंट, 50%। तो 50% कितना होता है, एक बटा दो, यानी एक्स प्लस का हो जाएगा एक्स बटा कितना, दो। ये हो गया आ का वेतन। अब यहाँ पे आपको लग रहा होगा ना कि ये एक्स क्यों जोड़ा गया है जबकि 50% अधिक है। देखिए 50% अधिक है, इसका मतलब है ना एक्स का 50% अधिक है, तो ये अधिक है वो है, है ना, जैसे पचास दूनी सौ, यानी कि एक्स बटा दो रुपया क्या है, अधिक है।
ये बा का आ का वेतन नहीं है, ये तो जितना अधिक है वो दिया गया है। जबकि अगर आ का वेतन हम लोग निकालेंगे ना तो बा का वेतन एक सौ रुपया और जो अधिक है वो दोनों को क्या करेंगे, जोड़ेंगे, है ना, तब हम लोगों को निकलेगा किसका वेतन, आ का वेतन निकलेगा। ठीक है, अब यहाँ से हम लोग इसका भिन्न का जोड़ ले सकते हैं, तो दो और एक का एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो से एक में भाग लगाएंगे, एक से दो में भाग लगाए तो दो बार में, दो में एक से गुना करेंगे तो दो एक्स हो जाएगा, प्लस दो से दो में भाग लगाएंगे तो एक बार में जाएगा, एक बार में जाएगा और एक में एक से करेंगे तो एक एक्स होगा, यानी कि हमारे पास आ जाएगा थ्री एक्स बटा का दो, दो एक्स और एक एक्स ऐड हो जाएगा तो हो जाएगा थ्री एक्स और बटा में दो। किसका वेतन आ गया, आ का वेतन आ गया, बा का वेतन था। निकालना क्या है इसमें, यदि आ का वेतन है तीस रुपया, देखिए आ का वेतन हम लोगों को कितना है, थ्री एक्स बाई टू है ना, थ्री एक्स बाई कितना है टू, आ का वेतन है, जबकि ओरिजिनल रेट जो है ना उसका ओरिजिनल वैल्यू जो दिया गया है वो तीस रुपया है। ये तो एक्स के रूप में हम लोग निकाले हैं, ठीक है, एक्स के रूप में आ का वेतन निकाल लिए, और ये कितना है ओरिजिनल रेट, मतलब उसका ओरिजिनल प्राइस है। तो अब इसका हम लोग क्या करेंगे, सॉल्यूशन कर देंगे। तीन एक्स में क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तीन एक्स में एक्स से करेंगे तो तीन एक्स हो जाएगा, तीस में दो से करेंगे तो कितना आ जाएगा साठ, एक्स की वैल्यू आ जाएगी साठ, और ये तीन गुना में है तो इसको बटा में कर देंगे, तीन से काटेंगे तो कितना आ जाएगा बीस। ठीक है, तो यहाँ से हम लोगों को जो x का वैल्यू है वो बीस आया, तो x का वैल्यू बीस आया मतलब किसका वेतन आ गया हमारे पास, बा का वेतन आ गया। ठीक है, तो बा का वेतन कितना हो जाएगा बीस रुपया। इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर एक। इसको हम लोग दूसरे मेथड से भी बना सकते हैं, ठीक है, दूसरे मेथड से बना सकते हैं। तो दूसरा मेथड हमारा क्या हो सकता है, आइए इसको हम लोग चेक कर लेते हैं। क्या बोला जा रहा है कि आ का जो वेतन है बा के वेतन से, आ का जो वेतन है बा के वेतन से कितना अधिक है, पचास परसेंट अधिक है। ठीक है, आ का वेतन बा के वेतन से कितना अधिक है, पचास परसेंट। अगर आ का वेतन बा के वेतन से पचास परसेंट अधिक है तो देखिए अगर बा का वेतन हम लोग माने, है ना, तो बा का वेतन को कितना मानेंगे, हंड्रेड परसेंट मानेंगे। ठीक है, बा का वेतन कितना होगा? हंड्रेड परसेंट। अब कह रहा है ना कि आ का जो वेतन है वो बा के वेतन से पचास परसेंट अधिक है, तो इसमें पचास ऐड कर देंगे, पचास परसेंट और ऐड कर देंगे तो हो जाएगा कितना? एक सौ पचास परसेंट। लेकिन यहाँ से हम लोग आ का वेतन दिया हुआ है तो परसेंटेज के रूप में हम लोग वैल्यू निकाल लिए इसका एक सौ पचास परसेंट, लेकिन इसका वेतन हम लोग को दिया गया है, कितना इसका वेतन दिया गया है? तो इसका एक सौ पचास परसेंट है ना, कितना वेतन दिया गया है आ का, आ का वेतन दिया गया कितना? तीस रुपया, तो तीस हो जाएगा। एक परसेंट की वैल्यू अगर निकालेंगे हम लोग तो तीस हो जाएगा और बटा में कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ। तीस से काटेंगे पाँच बार में, यानी कि हो जाएगा एक बटा पाँच। समझिए एक परसेंट का वैल्यू कितना आ गया? एक बटा पाँच। तो बा का वेतन निकालना था तो बा का वेतन कितना? हंड्रेड परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हम लोग निकालेंगे तो हंड्रेड से गुना कर देंगे, यानी एक बटा पाँच और गुना में कितना? सौ। पाँच से काटेंगे बीस बार में, तो यहाँ से भी हम लोग क्या देख रहे हैं कि बीस रुपया ही इस सवाल का आंसर आ रहा है। ठीक है, तो दोनों मेथड में से किसी भी मेथड से बना सकते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया था कि आ का वेतन बा के वेतन से अधिक है, तो बा के वेतन को हंड्रेड परसेंट मान लेंगे कि बा का जो वेतन है वो हंड्रेड परसेंट है। पचास परसेंट अधिक है तो आ का वेतन कितना होगा? हंड्रेड परसेंट और उसका पचास परसेंट, तो कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ परसेंट। अब क्या है कि आ का वेतन हम लोग परसेंटेज के रूप में डेढ़ सौ निकाले हैं, जबकि ओरिजिनली में दिया है कि आ का जो वेतन है वो कितना है? तीस रुपया है, यानी कि डेढ़ सौ परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा? तीस रुपया। एक परसेंट का वैल्यू निकालेंगे तो तीस और बटा में कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ। इसको काट छाट कर देंगे तो आ जाएगा एक बटा कितना? पाँच। लेकिन हम लोग को निकालना है कि इसका बा का वेतन, तो बा का वेतन कितना है? हंड्रेड परसेंट है। हंड्रेड परसेंट है मतलब एक बटा पाँच में हम लोग क्या कर देंगे? सौ से गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा? बीस रुपया आ जाएगा। ठीक है, ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखिए। किसी परीक्षा में एक छात्र चार सौ पचासी अंक प्राप्त करता है और दस अंकों से फेल हो जाता है। चलिए इस क्वेश्चन को समझिए। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 52 है। 52 में पास अंक हम निकालते हैं कि कितने अंक में पास होगा। सबसे पहले ना इसका हम लोग पास अंक निकालेंगे। देखिए कितना नंबर लेकर के आया है वो, कितना नंबर लेकर के आया है, 485 नंबर लेकर के आया, 485 नंबर लेकर के आया, लेकिन फेल कर गया कितना अंक से, 10 अंक से। अब यहाँ से हम लोग 485 नंबर उस ले करके आया, फेल कर गया 10 अंक से, यानी कि 10 अंक अगर और आ जाता, 10 अंक अगर और आ जाता तो वह जो बच्चा है वो क्या कर जाता, पास कर जाता। ठीक है, अगर 10 अंक और अधिक आ जाता तो वो क्या हो जाता, पास हो जाता। यानी पास अंक हमारा कितना है, 485 और 10 कितना हो जाएगा, 495। ठीक है, पास अंक कैसे निकाला गया ये ध्यान दीजिए। पास अंक कैसे निकाला गया तो देखिए चार सौ पचासी रुपया, चार सौ पचासी अंक लेके आया, 10 अंक से फेल कर गया, मतलब कि जितना पास होने के लिए अंक चाहिए था उससे 10 अंक क्या है कम लेकर के आया। लेकिन अगर 485 में हम लोग 10 जोड़ देंगे तो कितना आएगा, 495, यानी कि पास होने वाला जो अंक है वो कितना है, 495। पास अंक कितना है, 495। अब यहाँ से और क्या पूछा जा रहा है इसमें, यदि पास करने का प्रतिशत 33 हो, पास करने का प्रतिशत कितना हो, 33 हो, यानी 33% में क्या है, पास है। पास अंक कितना, 495। ठीक है, यहाँ सबसे पहले ना हम लोग ट्रिक से सॉल्व कर लेते हैं इसको। ठीक है, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो 400 कितना है, पंचानवे, 400 कितना है, पंचानवे। अब यहाँ से मान लेंगे, माना कि उस परीक्षा का जो कुल अंक है ना, उस परीक्षा का जो कुल अंक है वो कितना परसेंट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। कुल अंक कितना परसेंट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट। यहाँ से देखिए तैंतीस परसेंट में पास है, तैंतीस परसेंट में क्या है, पास है। लेकिन हम लोग को ओरिजिनली में ये निकल करके आया है कि कितना में पास है, चार सौ पंचानवे में पास है, यानी कि तैंतीस परसेंट की वैल्यू जो है ना चार सौ पंचानवे होगा। तैंतीस परसेंट की वैल्यू क्या होगी, चार सौ पंचानवे। ठीक है, देखिए तैंतीस परसेंट में पास है, जबकि हम लोग यहाँ से अंक के रूप में ला रहे हैं कितना, चार सौ पंचानवे। चार सौ पचासी नंबर लाया, दस अंक से फेल कर गया, यानी दस अंक और आ जाता तो क्या हो जाता, पास हो जाता। मतलब अगर दस अंक आ जाता तो चार सौ पंचानवे हो जाता। तैंतीस परसेंट की वैल्यू चार सौ पंचानवे, एक परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो चार सौ पंचानवे और बटा में क्या आ जाएगा, तैंतीस।
लेकिन हम लोगों को निकालना है, इसमें क्या निकालना है, कुल अंक निकालना है, यानी पूर्णांक निकालना है, ठीक है। पूर्णांक मतलब है कि पूरा अंक, तो पूरा अंक कितना होगा, तो पूरा अंक हमारा कितना परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पूछा जा रहा है, तो हंड्रेड से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे, चार सौ पंचानवे बटा तैंतीस और गुना क्या कर देंगे सौ से, ठीक है। इसको हम लोग काटने की कोशिश करेंगे तो ग्यारह से काटते हैं तीन बार में, और ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह चौ चौवालीस हो जाएगा। आ, यहाँ से कितना बचेगा, पाँच पाँच ग्यारह पचे पचपन बचेगा, ठीक है। तीन से हम लोग काटने की कोशिश करेंगे तो तीन से कट जाएगा पंद्रह बार में, यानी कि उस परीक्षा का जो टोटल अंक है वो पंद्रह सौ है। कितना अंक है, पंद्रह सौ अंक है। तो इसको हम लोगों ने ट्रिक के माध्यम से सॉल्व कर लिया, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। देखिए पास अंक जो है चार सौ पचासी नंबर मतलब ले करके आया, लेकिन दस नंबर से फेल हो गया, तो पास कितना में होगा, चार सौ पंचानवे में। कुल अंक कितना मान लेंगे हंड्रेड परसेंट है, लेकिन तैंतीस परसेंट में पास है, तो तैंतीस परसेंट की वैल्यू चार सौ पंचानवे है ना। हमारा जो ओरिजिनली में दिया है कि इतना में पास है, लेकिन परसेंटेज के रूप में दिया है कि तैंतीस परसेंट में पास है, तो ये तैंतीस परसेंट और चार सौ पंचानवे क्या होगा, बराबर होगा, एक परसेंट की वैल्यू निकाल लेंगे। इसके बाद हमारा कुल अंक निकालना है, सौ परसेंट की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। अगर दूसरा मेथड लगाना है, इसमें दूसरा मेथड लगाना है तो हम लोग मान लेंगे, इसमें क्या मान लेंगे, माना कि जो टोटल पूर्णांक है ना, टोटल पूर्णांक को मान लेंगे कि एक्स है। टोटल पूर्णांक क्या है, एक्स। टोटल पूर्णांक को क्या मान लेंगे, एक्स, ठीक है। अब यहाँ से देखिए पास अंक, पास अंक यहाँ भी निकालना पड़ेगा। पास अंक कितना होगा, तो बिल्कुल यही वाला होगा, चार सौ पचासी नंबर उसने लाया और दस नंबर से फेल कर गया, यानी कि चार सौ पंचानवे नंबर में क्या होगा, पास होगा। चार सौ पंचानवे में क्या होगा, पास होगा, ठीक है। अब सुनिए, कह रहा कि तैंतीस परसेंट में वो पास है, तैंतीस परसेंट में क्या है, पास है। यहाँ से टोटल एक्स है तो एक्स का निकालेंगे कितना परसेंट, तैंतीस परसेंट। एक्स का कितना परसेंट निकालेंगे, तैंतीस परसेंट। तो ये वाला जो है ना, ये हमारा परसेंटेज वाला नंबर निकलेगा, और एक्स का तैंतीस परसेंट जो है ना पास है, तो पास कितना में है, चार सौ पंचानवे में। कितना में पास है, चार सौ पंचानवे में। तो अगर एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो चार सौ पंचानवे और ये जो सौ है ना नीचे है तो ये चला जाएगा ऊपर और बटा में क्या आ जाएगा, तैंतीस। यहाँ से देखिए चार सौ पंचानवे गुने सौ बटा तैंतीस, चार सौ पंचानवे गुने सौ बटा तैंतीस, अगर सोल्व करेंगे तो यहाँ भी कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ आ जाएगा। ठीक है, तो दोनों मेथड में से आप किसी भी मेथड से इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, एक परीक्षा में एक विद्यार्थी दस परसेंट अंक प्राप्त करता है और वह पैंतीस अंकों से फेल हो जाता है। पैंतीस अंकों से फेल हो जाता है। यदि परीक्षा में कुल अंक कुल अंक दो सौ हो तो पास होने के लिए कुल कितने अंक की आवश्यकता होगी। इस प्रश्न को भी हम लोग दो तरीके से बना सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहला तरीका हमारा होगा, क्वेश्चन नंबर ये हमारा क्या है, फिफ्टी थ्री। कुल अंक कितना है, दो सौ। सब चीज़ हम लिख देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। कुल अंक जो है, कुल अंक है दो सौ तैंतीस। कुल अंक कितना है, दो सौ तैंतीस, फिफ्टी थ्री, दो सौ है ना, कुल अंक दो सौ है। कुल अंक कितना है, दो सौ। ठीक है, इसके बाद पैंतीस अंक से फेल हो जाता है, दस परसेंट अंक प्राप्त करता है। ठीक है, तो पास होने के लिए कुल कितने अंक चाहिए। अच्छा देखिए, प्राप्त अंक, प्राप्त अंक कितना अंक प्राप्त करता है, दस परसेंट। तो टोटल दो सौ था ना, दो सौ था, तो दो सौ का कितना परसेंट, दस परसेंट निकाल देंगे। दस परसेंट का मतलब कितना, दस बटा सौ। ये दो जीरो से दो जीरो खत्म हो जाएगा, दो दहा के कितना हो जाएगा, बीस। यानी कि बीस अंक वो लेकर के आया, बीस अंक क्या हुआ, लेकर के आया। अब पूछ रहा है ना कि बताइए कि पास अंक कितने में है, पास अंक कितने में है। देखिए पास अंक कितना में है, तो ले करके आया कितना अंक, बीस अंक। ले करके आया कितना अंक, बीस अंक। लेकिन यहाँ पे लेकर के आया बीस अंक, लेकिन फेल कितना से हुआ, फेल कितना अंक से हुआ है, फेल हुआ है दस अंक से।
कितना अंक से फेल हुआ है? दस नहीं, पैंतीस अंक से फेल हुआ है, ठीक है। तो देखिए ये वो नंबर लेकर के आया, पैंतीस नंबर से फेल कर गया, तो पैंतीस नंबर से फेल कर गया, इसका मतलब है कि जितना लाया था उसमें अगर हम लोग थर्टी फाइव ऐड कर देंगे, थर्टी फाइव क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, तो हमारा क्या निकल जाएगा, पास अंक। तो पैंतीस और बीस कितना हो जाएगा, पचपन। पैंतीस और बीस कितना हो जाएगा, पचपन। निकालना क्या था, पास होने के लिए कुल कितने अंक चाहिए, तो पास होने के लिए कुल कितने अंक चाहिए, पचपन अंक चाहिए, ठीक है। इसका हमारे पास क्या है, दूसरा तरीका भी हो सकता है, ठीक है, दूसरा तरीका भी हो सकता है। देखिए दूसरा तरीका ये होगा कि 10% अंक प्राप्त करता है और 35 अंकों से क्या होता है, फेल हो जाता है। यदि परीक्षा में 200 अंक हो तो पास होने के लिए कुल कितने अंकों की आवश्यकता है। चलिए कुल कितना, 200 अंक है, तो 200 अंक है मतलब किसकी वैल्यू है वो, 100% की वैल्यू है 200, ठीक है, है ना। कुल अंक कितना है, 200, मतलब कुल अंक 200 है, मतलब 100% की वैल्यू कितना है, 200। ले करके कितना अंक आया है बाबू, 10%। ले करके कितना अंक आया है, 10%। यहाँ से 1% की वैल्यू निकाल सकते हैं, 1% की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो 1% की वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगा 200 और बटा में क्या आ जाएगा, 100। ये बटा में 100 आ जाएगा, कट जाएगा तो बचेगा कितना, 2। तो हम लोग को निकालना क्या है, निकालना क्या है इसमें, एक मिनट, 200, 1% का वैल्यू कितना आ गया, 2। पूछ रहा, अच्छा 10% की वैल्यू निकालेंगे पहले, 10% यानी कितना नंबर ले करके आया है, तो 2 गुना कितना हो जाएगा, 10, यानी कि ले करके आया है 20 नंबर। लेकिन पास होने के लिए कितना चाहिए, पास होने के लिए कितना चाहिए, तो पास होने के लिए उसे चाहिए 20 नंबर, तो वो ले करके आया लेकिन 35 नंबर से फेल कर गया, तो 35 नंबर से फेल कर गया यानी कि 35 इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो 35 और 20 कितना हो जाएगा, 55। तो दोनों मेथड में से आपको जो भी मेथड अच्छा लगे है ना, उस मेथड से इसका हम लोग क्या कर सकते हैं, सॉल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54।
देखिए क्वेश्चन नंबर 54, मुकेश की आय रमा की आय से 20% अधिक है। मुकेश की आय रमा की आय से 20% अधिक है, तो किसकी आय से अधिक है? रमा की आय से, तो रमा की आय को मानना होगा। सबसे पहले इसका हम लोग इसका बेसिक कॉन्सेप्ट देखते हैं। मान लेंगे रमा की आय है ना, रमा की आय से ना अधिक है, तो जिसकी आय से अधिक रहेगा, जिसकी आय से कम रहेगा उसको एक्स मान लेंगे। माना कि रमा की आय, तो रमा की आय मान लेंगे, तो रमा की आय मान लेते हैं कि एक्स रुपया है। कितना रुपया है? एक्स रुपया। अब यहाँ से हम लोग निकालेंगे किसकी आय, मुकेश की आय। तो मुकेश की आय कितना होगा, ठीक है, मुकेश की आय, तो मुकेश की आय जो है रमा की आय से कितना परसेंट अधिक है? रमा की आय से 20% अधिक है। रमा की आय से 20% अधिक है। देखिए यहाँ से अगर ना एक्स का 20% निकालते हैं तो बीस बटा सौ कट जाएगा, यानी कि जो मुकेश की आय है ना रमा की आय से एक्स बटा क्या है, पाँच अधिक है, ठीक है। तो रमा की आय कितना है, एक्स है ना, इसमें जोड़ देंगे कितना, एक्स बटा पाँच, यानी एक्स का बीस परसेंट, बीस बटा कितना हो जाएगा, सौ, बीस पचे सौ, एक्स प्लस एक्स बटा कितना हो जाएगा, पाँच, पाँच एक का एलसीएम पाँच, एक से पाँच, पाँच एक्स हो जाएगा, पाँच से पाँच खत्म, एक्स हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा छः एक्स बटा में कितना, पाँच। ये हो गया मुकेश की आय और ये हो गया रमा की आय। निकालना क्या है, रमा की आय है, तो मुकेश की आय से कितना प्रतिशत कम है, रमा की आय मुकेश की आय से कितना प्रतिशत कम है। चलिए रमा की आय में कमी कितना है ये देख लेते हैं। रमा की आय में कमी, कमी देखिए मुकेश की आय कितना है, छः एक्स बटा पाँच है, और रमा की आय कितना है, एक्स है, ठीक है। तो मुकेश की आय में से रमा की आय निकाल घटा देंगे तो कमी निकल जाएगा, बटा में एक कर सकते हैं। यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पाँच। यहाँ पे छः एक्स हो जाएगा, एक से पाँच में भाग लगाएंगे, पाँच बार में पाँच में एक से करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच एक्स, ठीक है। तो छः एक्स में से पाँच एक्स जाएगा तो बचेगा कितना, एक्स, एक्स बटा कितना हो जाएगा, पाँच।
अब देखिए हम लोगों को निकालना है प्रतिशत कमी। तो प्रतिशत कमी निकालने के लिए देखिए रमा की आय न कम है तो कितना कम है, एक्स बटा पाँच। किससे कम है, मुकेश की आय से ना, तो मुकेश की आय को नीचे लिखेंगे, यानी कि हो जाएगा छः एक्स बटा में पाँच। प्रतिशत निकालना है तो सौ परसेंट से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे, ठीक है। यहाँ से अगर इसका सॉल्यूशन करेंगे ना बाबू, देखिए एक्स बटा पाँच है और ये बड़ा वाला लाइन है बटा में, तो ये समझिए भागा में है, तो भाग में हो जाएगा कितना, छः एक्स बटा का पाँच, ठीक है। और भाग को अगर हम लोग चेंज कर देते हैं किसमें, गुना में, तो भाग को गुना में चेंज करें तो पाँच ऊपर चला जाएगा और छः एक्स नीचे चला आएगा, एक से एक्स खत्म, पाँच से पाँच खत्म। तो यहाँ से हम लोगों को कितना आ जाएगा, एक बटा छः आ जाएगा, ठीक है। एक्स बटा पाँच और गुना कर देंगे, पाँच को ऊपर कर देंगे और छः एक्स को नीचे कर देंगे, है ना, इसके अनुसार, ठीक है, इसके अनुसार पाँच से पाँच क्या हो जाएगा ख़त्म, छः से छः हमारा क्या हो जाएगा ख़त्म, इधर तो हमारा हंड्रेड परसेंट है ही, काट सकते हैं इसको, तीन दूनी छः, पचास दूनी सौ, यह आ जाएगा कितना, पचास बटा तीन परसेंट। तो तीन से सोलह तीन अड़तालीस, दो बटा तीन परसेंट, यानी सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट, ठीक है, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट। क्वेश्चन नंबर कितना है, फिफ्टी फोर, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर कितना, चार। तो ये हमारा क्या हो गया, इसका एक बेसिक मेथड हो गया है ना, जो काफ़ी हम लोगों को क्या दिख रहा है, लंबा दिख रहा है, ठीक है। चलिए इसी को हम लोग एक दूसरे मेथड से बनाएंगे। दूसरे मेथड से किस प्रकार बना सकते हैं, देखिए, है ना, बहुत ही आसान रहेगा दूसरा मेथड इसका। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है कि मुकेश की आय रमा की आय से बीस परसेंट अधिक है। किसकी आय से अधिक है बाबू, रमा की आय से। तो हम लोग मान लेंगे ना कि रमा की जो आय है, रमा की जो आय है वो कितना परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। तो मुकेश की आय कितना हो जाएगा, मुकेश की आय क्या है, रमा की आय से बीस परसेंट अधिक है, तो बीस परसेंट अधिक है मतलब कितना हो जाएगा बाबू, एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा।
कितना हो जाएगा? एक सौ बीस परसेंट। हम लोग ये परसेंटेज नहीं भी मान सकते हैं, ठीक है, यानी कि मान लेंगे रमा की आय सौ है तो मुकेश की आय कितना हो जाएगा? सौ का बीस परसेंट, सौ गुने सौ का बीस परसेंट निकालेंगे, यानी बीस अधिक है तो एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। परसेंटेज के रूप में भी मान सकते हैं, परसेंटेज को हटा करके भी मान सकते हैं, है ना। परसेंटेज को हटाएंगे तो थोड़ा सा सॉल्व करने में क्या होगा? आसान होगा, ठीक है। चलिए, रमा की आय हो गया सौ, मुकेश की आय हो गया कितना? बीस। तो रमा की आय में कमी कितना हुआ? रमा की आय में कमी, है ना, देख बहुत ही आसान है, रमा की आय में कमी तो एक सौ बीस, मुकेश का एक सौ बीस है, इसका कितना है? सौ है, तो एक सौ बीस में से सौ घटा देंगे तो कितने की कमी हो गई बाबू? बीस की। अब हम लोग को निकालना है कि आय में कितने प्रतिशत की कमी है, तो प्रतिशत कमी निकालना है, तो कितने की कमी है? बीस की। किसकी आय से कमी है? किसकी आय से कमी है? तो मुकेश की आय से ना कमी है, तो मुकेश की आय एक सौ बीस है तो एक सौ बीस नीचे आ जाएगा। प्रतिशत में निकालना है तो सौ प्रतिशत से क्या कर देंगे? गुना, बीस से कट जाएगा छः बार में, ये पचास हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। यहाँ से भी हम लोग देख रहे हैं कि पचास बटा तीन वहाँ भी आया था, यहाँ भी आ रहा है। इसको पूर्णांक के रूप में लिखेंगे तो सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट लिख सकते हैं, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। आपको जो भी सवाल यहाँ दिख रहे हैं उन सवालों को मैं दो मेथड से बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी आगे के जो सवाल होंगे उसको मैं ट्रिक से ही सॉल्व करूँगा। मैंने इसका बेसिक मेथड आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ से देखते हैं question number fifty five. Question number fifty five है, यदि राजू की आय नीतू की आय से पाँच परसेंट अधिक है तो नीतू की आय राजू की आय से कितना परसेंट कम है। देखिए राजू की आय जो है नीतू की आय से पाँच परसेंट अधिक है। किसकी आय से अधिक है? नीतू की आय से ना, तो नीतू की आय से अधिक है तो नीतू की आय को मानेंगे सौ, ठीक है। नीतू की आय को क्या मानेंगे? सौ, है ना। यहाँ पे मान लेंगे, माना कि जिसकी आय से अधिक रहेगा कम रहेगा उसी को हम लोग मानेंगे। तो मान लेंगे ना कि नीतू की आय है सौ, नीतू की आय कितना है? सौ। चलिए नीतू की आय हो गया सौ। अब क्या कह रहा है कि राजू की आय नीतू की आय से पाँच परसेंट अधिक है।
तो राजू की आय कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट अधिक है, इसका मतलब है कि एक सौ पाँच हो जाएगा, है ना, पाँच ऐड कर देंगे, ठीक है, पाँच परसेंट अधिक है। तो कह रहे कि नीतू की आय जो है ना राजू की आय से कितना प्रतिशत कम है, तो देखिए नीतू की आय में कमी, नीतू की आय में कमी, तो नीतू की आय में कमी कितना हो जाएगा बाबू, तो एक सौ पाँच हो जाएगा और माइनस का कितना हो जाएगा सौ, ठीक है। तो नीतू की आय में कमी कितना हो जाएगा, पाँच की कमी हो जाएगा, ठीक है। और प्रतिशत कमी अगर निकालना है, प्रतिशत कमी निकालना है तो कमी कितने का हुआ, पाँच का, कमी कितने का हुआ, पाँच का। प्रतिशत कमी निकालना है तो कमी हो गया कितने का, पाँच का। कितने से कमी, किसकी आय से कमी है, नीतू की आय किसकी आय से कमी है, राजू की आय से, तो राजू का आय कितना है, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच लिखेंगे और गुणा में क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट करेंगे, ठीक है। पाँच से इसको काटेंगे इक्कीस बार में, अब तो नहीं कटेगा, यानी कि हमारा आ जाएगा सौ बटा इक्कीस परसेंट। इक्कीस पचे कितना होता है, एक सौ पाँच, इक्कीस चौके इक्कीस चौ चौरासी होता है और बचेगा <clears throat> छः और दस, सोलह बटा इक्कीस परसेंट, चार पूर्णांक सोलह बटा इक्कीस परसेंट, पचपन का चार पूर्णांक सोलह बटा इक्कीस परसेंट। तो इसको परसेंटेज के रूप में, पॉइंट के रूप में लिखा है, तो अगर पॉइंट के रूप में इसको लिखेंगे हम लोग तो ये आ जाएगा ना, पॉइंट में दिया गया है चार पॉइंट कितना, सेवन सिक्स परसेंट, तो ये सेवन सिक्स परसेंट ही हो जाएगा। ऑप्शन में दिया गया है, है ना, चार के बाद एक ही चार, चार वाला जो है ना एक ही ऑप्शन है, पॉइंट वाला एक ही ऑप्शन है, तो चार वाला ही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स। बाकी इसको आप बेसिक तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। Question number fifty six, fifty six number question है, चीनी के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि हो गई तो खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च में किसी प्रकार की वृद्धि ना हो, है ना। इसके लिए आपको एक फॉर्मूला बताया गया था, तो उस फॉर्मूले को आप याद रखिए। जब पहले वीडियो में इस फॉर्मूले को हम बताए थे, किसी चीनी के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि हो जाए तो खपत में कितने परसेंट की कमी की जाए। देखिए इसका फॉर्मूला था, खपत में कमी है तो अगर एक्स परसेंट की वृद्धि होती है तो एक्स बटा सौ प्लस का एक्स और गुना में क्या कर देंगे, सौ परसेंट। ठीक है, अगर पहले कहता कि उसके मूल्य में कमी हो जाती है तो ऊपर में एक्स ही रहता और यहाँ पे ना सौ माइनस का क्या हो जाता, एक्स हो जाता। लेकिन यहाँ पे वृद्धि वाला दिया है, वृद्धि वाला केस दिया है, तो हम लोग खपत में कोई वृद्धि ना हो, ठीक है, मतलब खर्च में कोई वृद्धि ना हो, तो उसके लिए हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे, एक्स बटा सौ प्लस एक्स और गुना में हंड्रेड परसेंट। एक्स कितना, यानी कितने परसेंट की वृद्धि हो रही है, दस परसेंट की, दस परसेंट की वृद्धि हो रही है। अच्छा, नीचे कितना, सौ और दस कितना हो जाएगा, एक सौ दस, और गुना में क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट। एक जीरो से ये एक जीरो कटेगा, यानी कि हो जाएगा सौ और बटा में कितना, ग्यारह। ग्यारह से अगर इसको हम लोग काटेंगे तो ग्यारह इकाई कितना, नहीं, ग्यारह नौ निन्यानवे हो जाएगा, पॉइंट में दिया है, पूर्णांक में दिया है, चलिए पूर्णांक के रूप में दिया है, तो ग्यारह नौ निन्यानवे एक बटा कितना हो जाएगा, ग्यारह परसेंट। यानी इस सवाल का जो उत्तर आ जाएगा नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह, नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह। छप्पन का हम लोग ऑप्शन चेक कर लेते हैं, तो छप्पन का एक ही है। ठीक है, आइए देखते हैं question number fifty seven. Fifty seven number question है, यदि चाय के मूल्य में दस परसेंट की कमी हो जाए, इस बार कमी वाला सवाल है, तो कह रहा है कि उसकी खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए कि खर्च अपरिवर्तित रहे। तो अगर कमी वाला सवाल आएगा, कमी वाला सवाल आएगा तो हमारा फॉर्मूला है जो काम करेगा एक्स बटा सौ माइनस का एक्स और गुना में हंड्रेड परसेंट। पहला जो कॉन्सेप्ट का वीडियो है उसमें इसका बताया गया था फॉर्मूला। तो कितने परसेंट की कमी है, दस परसेंट का, यानी एक्स के जगह पर रखेंगे दस, यहाँ से सौ हो जाएगा और माइनस का कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा और गुना में कितना, हंड्रेड परसेंट, दस हो जाएगा और बटा में कितना हो जाएगा, नब्बे और गुना में कितना हो जाएगा, सौ परसेंट। ठीक है, एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा सौ बटा नौ परसेंट। और इसको हम लोग क्या करेंगे, पूर्णांक के रूप में लिखेंगे, पॉइंट में दिया है नहीं, पूर्णांक के रूप में दिया है। नौ से जाएगा ग्यारह बार में, ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट इसके खर्च में क्या आ जाएगी, मतलब कमी आ जाएगी। ठीक है, खपत में कमी आ जाएगी। तो हम लोग इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर इक्यावन से सत्तावन तक के सवालों को सॉल्व किया है। तो हमारे चैनल पे देखिए, आपको जो भी सवालों का सॉल्यूशन करवाया जा रहा है ना, वो एक बहुत ही अच्छे तरीके से करवाया जा रहा है और इसका जो सॉल्यूशन है है ना, कहीं और अन्य चैनल पर आप जा कर के देखेंगे तो वैसा सॉल्यूशन नहीं है जैसा सॉल्यूशन मैं दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ये हमारा चैनल के द्वारा उपलब्ध कराया गया कंटेंट, कॉन्सेप्ट और सॉल्यूशन पसंद आता हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। नवोदय विद्यालय के साथ साथ हमारे चैनल पे अन्य कक्षाओं की भी वीडियो उपलब्ध होगी, है ना, जैसे फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, इन सब की भी वीडियो उपलब्ध होगी, बस उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी आप अपने अनुसार तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।